क्लिक予 आज में व्युट्न हे ज़स्टैल माई छेखे मेट पनी आप लोका बहुत बहुत स्वागत है तो आज मैं आप लोको बताने वाली हूं चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिएगा बैल एक अप्रेश कर लिजिएगा इसे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्टे मेरा इकॉल चैनल है इंडियन यूटूबर सी इस ती वारी जिसमें मैं कप्रों की कर्टिंग और स्टिचिंग का काम सिखाती हूं उस चैनल को भी जाके सब सब्सक्राइब चैनल पर आपको मिलेगे अमेजिंग है इस टालिस की वीडियो और ब्यूटिप आलते को इस तो चैनल को लिए जादा बाते ना करते हैं तो गाइस सबसे पहले इस तरह मैंने अपनी डॉल को यहां पर रखा हुए अभी सबसे पहले इसको इनकी एक पोनी लो पोनी ओके तो अच्छे ते सुल्जा लिया मैंने आप अपर अब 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 यहां पर आपको पोनी बना लेनी है इसकी टाइट पोनी बना लेनी है कि इतना टाइट आप कर सकते इतना आप टाइट कर लोगे उसके बाद से आपको क्या करना है कि यहां पर मैंने इनकी पोनी बना दी है थोड़ा सा मैं इसको टाइट कर रही हूं क्योंकि यह निकलने निकलने सी हो दी थी इसलिए और अभी क्या करना है यहां पे आपको clutchर लगा देना है क्लाचर की मदद से प्योड़फूल सा हेरस्टाईल अपका बन जाएगा बन हैस्टाईल अब इसको अच्छे से कौम करेंगे और थोड़ी दूर छोड़ के यहां पे ताकि आपका हिया अच्छे से इस तड़ी के देखा भवर हो जाए इतना छोड़के आपको यहां पे एक जबढ़ बेंड लगा लेना है जबड में लगाने के बाद से जबड के बाहर जितने भी खेए तो थोड़ा सा फैला लेंगे और बाहर में जितना भी हेए उसको अंदर जितर फिन करेंगे अच्छे से पूरार कर देना है और क्लचर के ऊपर शेयते ले जाके इसको यूपीन के मदब से सेट कर देना है कि यूपीन या बॉबी बॉबी पिन से अगर ज्यादा लॉंग टाइम के लिए रखना है तो आपका निक लेगा ने तेरी के किना फिनिशिंग से बन गया अभी जो हमने बाल छोड़े हुए है उसका क्या करना है तो चलिए वह बताती पहले मैं इसको अच्छे से यूपीन क कि यहां से इस तरीके से और जो लेयर लिए है अपने उसको दो भागों में डिवाइट करना है और इस तरीके से एक दूसरे दोपा लपेट देना है के जब आप इसको अच्छ bert लोगे उसके बाद से ईसको जाउंड अऩरौ इस तरीके से घुमाना है कैसे वो में दिख़्ा इस तरीके से जांडरौ लपेटना हैं और जो अपने बन बन hani कि दूसरी तरफ ऐसे लेके जाना है और याँ पे इसको जूड़ा पिन की मदद से से ट कर देने हैं इस तरीके से जूड़ा पिन की मदद से इसको सेट कर देना है छार लेश बना लेनी है चारू लेयर्स बना लेने के बाद से उसी तरीके से राउंड राउन लपेट के उसको सेट कर देना है उसके बाद से बाकी बचे बालों को भी इस तरीके से राउंड राउन लपेट के और यहां पर आपको इसको सेट कर देना है बहुत ही प्यादा है अच्छा लग रहे है से सेट हो जाए तो आप से स्टोन वाले यूपिन होंगे उसकी मदद से इनको जहां जहां आपने बनाया हुआ है उसको तो यह हमारा अच्छे से सैट हो चुका है अभी मैं यह यह जूड़े पिन को अच्छे से इसमें लगा देती हूं कैसे लगाना है तो यह जमने तो कैसा लगदा आप लोग को हेरस्टाइल जरूर बताएगा कमेंट बॉक्स में तो पिक्स भी दिखा देती हूं मैं भी आपको इस तरीके कर लुक था यह सारा और यह मैंने पिक्स ली थी वह देख लीजिए आप लो तो आप लोको हेरस्टाइल अच्छी लगी हो अच्छी से मज में आ गया होगा वीडियो अच्छी लगी हो हेरस्टाइल अच्छा लगा तो प्लीज लाइक शेयर जरूर कर दीजेगा और इंडियान यूट्यूबर प्रित्ति वारी चैनल पे जरूर जाएगा मापे मैं आ प्लीज लाइटे रहती हूं और यहां पे आप लोग को ब्यूटी बाला से लेटेड और हेरस्टाइल से लेटेड सारी वीडियो जाएगा और अच्छा लगा हो अच्छा लगा हो समझ में आ गया हो तो मैं एक लाइक तो बनता है लाइक कर दीजे शेयर कर दीजे चैनल को सब्सक्राइब कर लेटेड तो सारी वीडियो मिलेगी थैंक्स को बचीन सब्सक्राइब लाइब लाइब लाइब